फेमस सिंगर और रैपर हानी सिंग की पतने शालनी तलवार ने कुछी दिन पहले रैपर के उपर घरेलू हिंसा का आरोप लगाया था इस मुद्दे पर हानी सिंग ने पहली बार अपनी चुपी तोड़ी है और अपने इंस्टाग्राम पर जनता के बीच एक नोट शेयर किया है हानी सिंग ने लिखा कि जो मेरी पतने शालनी सिंग द्वारा मुझ पर जूटे आरोप लगाये गए हैं इस पर मैं दिल से बहुत दुखी मैंसूस कर रहा हूँ ये सारे आरोप जूटे हैं मैंने पहले कभी भी कोई पबलिक स्टेट्मिन जारी नहीं किया मेरी लिरिक्स को जब क्रिटिसाइच किया गया था जब मेरी हेल्थ को लेके तरह-तरह की बाते की गई थी जब negative media courage की गई थी मैंने कभी भी statement जारी नहीं किया मगर इस बार मेरी चुपपी इसलिए टूटी है क्योंकि आरोप मेरे परिवार पर लगाए गए है मेरे बुढ़े, माबाप, मेरी छोटी बेहन ये वो लोग हैं जो मेरे मुस्किल वक्त में मेरे साथ खड़े थे ये सारे आरोप एकदम बेबुनी याद हैं आगे हनी ने लिखा कि मैं 15 साल से इस इंडरस्ट्री से जुड़ा हुआ हूँ मैंने कई सारे आर्टिस्ट और म्यूजिसिन के साथ काम किया है सभी को इस बारे में पता है कि मेरी पतनी के साथ मेरे relationship कैसे है मैं सीरे से इन सब यारोपों को खारेच करता हूँ मगर मैं इस पर इस से जादा कुछ भी नहीं बोलूँगा क्योंकि मामला कोट में है मुझे देश के न्याई विवस्ता पर पूरा भरोसा है मुझे भरोसा है कि जल्दी सच सब के सामने आएगा